Dear student good morning. आज का हमारा विषय रहेगा fourth stage and fifth stage of unification of Italy. आज हम इस टॉपिक को पूरा करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं फोर्थ स्टेज वेनेशिया पर अधिकार। वेनेशिया पर अधिकार 1866 ईस्वी में उस समय अवसर प्राप्त हुआ जब पर्शिया और ऑस्ट्रिया के मध्य तनाव उत्पन्न हुआ और पर्शिया के चांसलर ने इटली से संधि कर ली। यहाँ आपको जानकारी के लिए थोड़ा सा बैकग्राउंड मैं आपको बताना चाहता हूँ। क्योंकि इटली के थर्ड स्टेज तक हमने अभी पढ़ा था, पिडमोंट के नेतृत्व में इटली का एकीकरण प्रारंभ हो चुका था। तीन स्टेजेस जिसमें कि उत्तरी इटली के कई प्रांत सम्मिलित किए जा चुके थे और दक्षिणी इटली के जो प्रांत है नेपल्स और सिसिली हैं, इनको भी सम्मिलित किया जा चुका था। अब अभी दो महत्वपूर्ण जो इटली के स्टेट्स थे उनमें से एक वेनेशिया था, दूसरा रोम था। जब तक कोई इटली में सम्मिलित ना किया जाता तो इटली का एकीकरण जो वो संभव नहीं था, इसलिए वेनेशिया पर अधिकार करना अत्यंत महत्वपूर्ण था और इसका अवसर 1866 में उस समय प्राप्त हुआ विक्टर एमानुएल को, जब पर्शिया और ऑस्ट्रिया के मध्य में जब वो तनाव उत्पन्न हुआ था और युद्ध की संभावना बनती जा रही थी। पर्शिया का जो तत्कालीन चांसलर था बिस्मार्क, उसने इटली के साथ संधि कर ली और संधि करने के पश्चात यह तय हुआ कि अगर ऑस्ट्रिया और पर्शिया का युद्ध होता है तो उस समय इटली जो है वो वेनेशिया पर आक्रमण करेगा। इटली वेनेशिया पर आक्रमण क्यों करेगा? क्योंकि इटली वेनेशिया को अपने एकीकरण में सम्मिलित करना चाहता है और दूसरी तरफ जो पर्शिया है उसके लिए इसका लाभ ये होगा कि ऑस्ट्रिया का ध्यान दो भागों में बढ़ जाएगा। ऑस्ट्रिया को अपनी सेनाएं जो है वो दो भागों में विभाजित करनी पड़ेगी, ऑस्ट्रिया कमजोर हो जाएगा, इसलिए पर्शिया जो है बड़े सरलता से ऑस्ट्रिया को पराजित कर सकता था। और विजय की स्थिति में यह भी तय हुआ कि वेनेशिया इटली को सौंपा जाएगा। 14 जून 1866 ईस्वी को पर्शिया ने ऑस्ट्रिया के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर दी और गैरीबाल्डी तो इसी अवसर का लाभ उठाना चाहता था। उसने तुरंत वेनेशिया पर आक्रमण कर दिया और आक्रमण करने के पश्चात यद्यपि कोस्तोजा नामक स्थान पर जो है वो इटली की पराजय हुई थी, लेकिन बिस्मार्क ने अपने नेतृत्व में 3 जुलाई 1866 ईस्वी को सेडवा के युद्ध में जो है ऑस्ट्रिया को पराजित किया और पराजित होने के पश्चात जो प्रेग की संधि हुई, प्रेग की संधि में यह डिसाइड हुआ कि वेनेशिया इटली को ही सौंपा जाएगा, क्योंकि प्राग की संधि में पर्शिया ने ऑस्ट्रिया के ऊपर दबाव बनाया, चूंकि ऑस्ट्रिया पराजित हुआ था सेडोवा के युद्ध में। इस प्रकार जो है वेनेशिया इटली में सम्मिलित किया गया और वेनेशिया के विजय के साथ ही जो इटली के एकीकरण की चौथी चरण है, चौथी स्टेज है, वो पूरी हुई थी। नेक्स्ट है फिफ्थ स्टेज, रोम पर विजय। रोम को इटली में सम्मिलित किए बिना जो है वो एकीकरण किसी भी तरह से संभव नहीं था। और रोम चूंकि न केवल एक कैथोलिक धर्म की वजह से, पोप की वजह से लोकप्रिय था, बल्कि रोम का सांस्कृतिक और सामाजिक महत्व भी था इटली के एकीकरण में। इसलिए रोम की विजय करना अत्यंत आवश्यक था और यह अवसर विक्टर एमेनुअल को 1870 में प्राप्त हुआ, जब फ्रांस और पर्शिया के संबंध बिगड़े, फ्रैंको पर्शियन वॉर हुई और उस फ्रैंको पर्शियन वॉर के कारण जो फ्रांस का शासक था नेपोलियन तृतीय, उसे अपनी सेनाएं वापस बुलानी पड़ी थी। और जब उसकी सेनाएं रोम से वापस चुकी, फ्रांस और पोप के मध्य में एक समझौता हुआ था। आपने जब थर्ड स्टेज में हमने पढ़ा था तो किस प्रकार जो है वो पोप की अनुशंसा पर नेपोलियन तृतीय ने सेनाएं भेज करके जो है अपने राज्य को बचाया था, अपने राज्य की सुरक्षा की थी। अब चूंकि फ्रांस और प्रशिया के मध्य युद्ध हुआ, इसलिए नेपोलियन तृतीय को रोम से अपनी सेनाएं वापस बुलानी पड़ी थी और 20 सितंबर अठारह ईस्वी पर जो है वो यहाँ पर आक्रमण कर लिया गया और आक्रमण करने के पश्चात जो है वो लोकमत द्वारा रोम का विलय इटली में किया गया और इसे राजधानी घोषित किया गया। ये जो यहाँ फैक्ट लिखा है ये 1870 है। 20 सितंबर 1870 को रोम पर अधिकार कर लिया गया और अधिकार करने के पश्चात यहाँ रेफरेंडम हुआ। रेफरेंडम के कारण जो है वो इटली में रोम ने विलय को लोकमत दिया, जनमत दिया और उसे इटली की राजधानी घोषित किया गया। रोम के विलय के साथ ही इटली का एकीकरण जो है वो पूरा हुआ था। इटली के एकीकरण के जो पांच चरण हैं वो कंप्लीट हुए थे। इसमें कई महत्वपूर्ण स्वतंत्रता सेनानियों ने जो योगदान दिया था, जिसमें कि जोसेफ मैजिनी का नाम आप ले सकते हैं और काबूर का नाम है, गैरीबाल्डी का नाम है, विक्टर इमैनुअल का नाम है। ये चार महत्वपूर्ण देशभक्त थे जिन्होंने समय समय पर जो है वो इटली के एकीकरण का नेतृत्व किया, इटली को संगठित और एकीकृत करने के लिए जो है प्रयास किए थे। आप इनके संदर्भ में भी विशेष रूप से हम ये कह सकते हैं कि संक्षिप्त में जानकारी आपने प्राप्त करनी है, जैसे कि जोसेफ मेजेनी है 1805 से अठारह ईस्वी तक जो है वो रहा, ये कार्यकाल है। कार्बनरी का सदस्य 1830 में बना था और यंग इटली नामक संस्था की स्थापना की थी 1831 ईस्वी में। 1848 में जो फ्रांस की क्रांति हुई थी उसमें भी जब वो मैजिनी ने बहुत महत्वपूर्ण योगदान दिया था और अठारह के पश्चात के योगदान जिसमें कि मैजिनी ने उत्तरी जो सार्डिना का राज्य है उसको एकीकृत करने में बहुत महत्वपूर्ण योगदान दिया था। काबूर का कार्यकाल 1810 से 1861 के बीच में रहा और गैरीबाल्डी 1807 से अठारह ईस्वी और विक्टर एमेनुअल जो कि पिडमोंट का शासक था 1848 में से लेकर के 1870 ईस्वी तक जो है इसका शासनकाल रहा। इसने जो महत्वपूर्ण योगदान इटली के एकीकरण में दिया उसको आपने संक्षिप्त में जो है वो लिखना है और संक्षिप्त में जो है इसे याद करना है। आज की जो आपकी असाइनमेंट रहेगी वो इटली के एकीकरण के चौथे और पांचवें चरण का जो है वो विवरण दीजिए संक्षिप्त में, और साथ में आपने अपने जो नोट्स बनाए हैं उस उन नोट्स में जोसेफ मेजिनी, काबूर, गैरीबाल्डी और विक्टर इमैनुअल के योगदान का संक्षिप्त विवरण भी लिखना है, ताकि आपको जब एग्जाम्स के अंदर संक्षिप्त नोट्स जो है इनके ऊपर पूछा जाए आप उसको लिख सके। So have a good time, have a nice day, thank you.